नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। हम हाजिर हैं देश की सबसे बड़ी और सबसे हॉट खबर के साथ। तो Jammu Kashmir से धारा 370 हटा दी गई है, सिवाय एक खंड के बाकी सभी खंड हटाए जा चुके हैं। और इसके साथ ही साथ Jammu Kashmir अब केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी बन चुका है। इसके साथ ही साथ लद्दाख भी यूनियन टेरिटरी बना है, केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। और इसके बाद आपको बता दें कि Jammu Kashmir विधानसभा रहेगी। Jammu Kashmir अब केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है, लद्दाख अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया है। कश्मीर से आर्टिकल 370 हटा लिया गया है। और इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि राज्यसभा में Jammu Kashmir के मुद्दे पर मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। गृह मंत्री Amit Shah ने राज्यसभा में Jammu Kashmir से धारा 370 हटाने का प्रस्ताव पेश किया। इसके साथ ही साथ उन्होंने राज्य का पुनर्गठन का भी प्रस्ताव रखा। Amit Shah के संकल्प पेश करने के बाद विपक्ष का जोरदार हंगामा शुरू हो गया। इधर खबर है कि धारा 370 में बदलाव को राष्ट्रपति ने भी मंजूर कर लिया है। अब राष्ट्रपति के मंजूरी के बाद से कहीं ना कहीं अब जो Jammu Kashmir है वो केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। धारा 370 हटा ली गई है, 35 ए को भी हटा लिया गया है। और Jammu Kashmir के लिए ये बहुत बड़ी खबर है, देश के लिए बहुत बड़ी खबर है कि अब धारा 370 जो है Jammu Kashmir से हटा ली गई है। आपको बता दें कि राज्यसभा में Amit Shah के बयान से पहले कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने कश्मीर की स्थिति का मामला उठाया। उन्होंने कहा कि Jammu Kashmir में दो पूर्व मुख्यमंत्रियों को हाउस अरेस्ट किया गया है, ऐसे में गृहमंत्री को घाटी की स्थिति पर बयान देना चाहिए क्या? इस पर गृहमंत्री Amit Shah ने कहा कि वो हर सवाल का जवाब देंगे, लेकिन पहले उनकी बात सुन ले। दरअसल राज्यसभा में गृहमंत्री Amit Shah ने सोमवार यानी कि आज Jammu Kashmir में धारा 370 हटाने का संकल्प पेश किया। इसके साथ ही साथ Amit Shah ने Jammu Kashmir के पुनर्गठन का भी संकल्प पेश किया। Jammu Kashmir में तेजी से बदलते घटनाक्रम के बीच दिल्ली में केंद्रीय कैबिनेट की अहम बैठक बुलाई गई। ये बैठक राज्यसभा में Amit Shah के बोलने से पहले बुलाई गई थी और अब राज्यसभा में आकर के Amit Shah ने साफ साफ कर दिया है कि 370 को जो है हटाने की सिफारिश की गई और उसको सिफारिश को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मंजूर भी कर लिया। तो अब आपको एक बार फिर से बता दें, ये बहुत बड़ी खबर है कि 370 को हटा दिया गया है, धारा 370 हटा लिए गए हैं, एक खंड के अलावा सभी खंड को हटाया जा चुका है। और Amit Shah ने भी यही बात कही थी कि सभी खंडों को लागू नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही साथ आपको बता दें कि Jammu Kashmir अब जो है वो केंद्र शासित प्रदेश यानी कि यूनियन टेरिटरी बन गया है। लद्दाख को अलग यूनियन टेरिटरी बनाया गया है, लेकिन Jammu Kashmir विधानसभा रहेगी। इन सभी के बीच लगातार सियासी पहलू बदल रहे हैं, सियासी गर्मी तेजी से बढ़ती जा रही है। देखने वाली बात हुई कि आगे क्या कुछ सामने आता है। हम आपको Jammu Kashmir से जुड़े हर मुद्दों की पूरी जानकारी पहुंचा रहे हैं। हमारा LiveCities के यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिए, इसको सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।